हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ सूखे नारियल यानी कि गोले और गुड़ की बर्फ़ी। इसके लिए कढ़ाई में ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच घी और इसके साथ ही मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक गोला। इसको हम ग्रेट कर लेंगे बारीक वाले ग्रेटर से इस तरीके से और इसको भी हम कढ़ाई में ऐड कर देंगे। इसको हमें लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए भूनना है, जब तक कि इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। और बहुत ही टेस्टी बनती है ये बर्फ़ी, बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं। इसका कलर जो है यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप फुल फैट मिल्क, या फिर आप नॉर्मल मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे गोले के साथ और इसको ड्राई होने तक हम पकाएंगे, जब तक ये सारा दूध जो है गोला एब्जॉर्ब ना कर ले। इस तरीके से हम इसको चलाते रहेंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक कप जैगरी पाउडर, या फिर आप इसकी जगह पे गुड़ को ग्रेट करके या बारीक काट के डाल सकते हैं। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे। लगातार चलाते हुए हमें पकाना है इसे। और ये ड्राई हो चुका है हमारा जो ये मिक्सचर है गोले का। अब हम इसमें ऐड करेंगे one fourth cup milk powder. इससे जो बर्फ़ी का टेक्सचर है बहुत ही अच्छा आता है। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और अगर आपके पास मावा अवेलेबल है तो आप मावा भी ऐड कर सकते हैं इसमें मिल्क पाउडर की जगह। हमारा ये बैटर रेडी हो चुका है। यहाँ पे मैंने एक थाली को ग्रीस कर लिया है घी से, उसमें हम इस मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर देंगे और इस तरीके से फैला देंगे स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से सेट कर लेंगे इसको। और उसके बाद फिर हम इसको कट कर लेंगे एक चाकू की हेल्प से। आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है ये बर्फ़ी। और इस तरीके से हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पे सेट होने देंगे और ये हमारी Coconut Barfi रेडी है।